हाय फ्रेंड्स, मैं हूं सुधींद्र पांडे और मैं आज आपके लिए एक कॉमन टॉपिक लेकर आया हूं जिसके क्वेश्चंस किसी न किसी गवर्नमेंट एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। चाहे आप एसएससी का एग्जाम दे रहे हो या रेलवे का, या फिर यूपीएससी या बैंक का एग्जाम दे रहे हो, एक ना एक क्वेश्चन कंफर्म ही पूछा जाता है। तो स्वागत है आपका आपके favourite channel playerofnumbers में। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। Find the unit digit of any number. दोस्तों क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले हम अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लेते हैं, समझ लेते हैं unit digit यानी इकाई अंक क्या होता है और उसको कैसे फाइंड करते हैं। तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। Easiest way of finding unit digit. पहले दोस्तों हम लोग समझते हैं unit digit क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल सपोज अगर कोई भी नंबर दिया है दोस्तों, अगर सपोज मैं यहाँ पे एक नंबर लिखता हूँ सेवन एट नाइन जीरो टू, यहाँ पे मैंने एक नंबर लिखा है दोस्तों, कोई भी पर्टिकुलर नंबर आप लिख सकते हो। क्लियर दोस्तों? उसके बाद दोस्तों राइट हैंड साइड से जो फर्स्ट नंबर होगा that is known as unit digit. क्या दोस्तों मैंने यहाँ पे क्या बोला? मैंने यहाँ पे ये बोला कि जो राइट हैंड साइड से मतलब दाहिने साइड से जो पहला नंबर है दोस्तों वो हमारा unit digit होता है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? इसको हम लोग बोलते हैं unit digit. आशा करता हूं दोस्तों आपको unit digit समझ में आ गया होगा। मतलब दोस्तों अगर मैंने यहाँ पे एक नंबर लिख दिया टू थ्री फोर फाइव, तो इसका unit digit क्या होगा दोस्तों? फाइव हो जाएगा। इकाई अंक इसका क्या हो जाएगा? फाइव हो जाएगा। अब दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि ये वाला जो इकाई अंक है, मतलब अगर मैं कोई भी मल्टीप्लीकेशन कर रहा हूँ, कोई भी एडिशन कर रहा हूँ, सब्ट्रैक्शन कर रहा हूँ, डिवीजन कर रहा हूँ, कितना भी बड़ा नंबर हो, उसका कोई भी पावर हो, ये unit digit को हमको कैसे फाइंड करना है, यही आज के वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों unit digit कैसे फाइंड करते हैं उसके क्वेश्चंस को सॉल्व करने से पहले हम लोग अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लेते हैं। पहले हम लोग समझ लेते हैं कि unit digit को कैसे फाइंड करना है, उसके लिए रूल्स क्या है और वो कहाँ पे और कैसे अप्लाई करना है, पहले उसको हम लोग समझ लेते हैं। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, क्वेश्चंस लेकर के unit digit को फाइंड करेंगे। और याद रखना दोस्तों, जो भी क्वेश्चन मैं ये वाले वीडियो में कवर करा रहा हूँ वो किसी ना किसी गवर्नमेंट एग्जाम में पूछा ही गया है। जितने भी क्वेश्चंस मैंने लिए हैं दोस्तों सॉल्व करने के लिए, ये किसी ना किसी गवर्नमेंट एग्जाम में पूछे ही गए हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहले दोस्तों हमको समझना है कि किसी भी पर्टिकुलर नंबर की साइक्लिसिटी क्या होती है। साइक्लिसिटी मतलब रिपीटेशन, मतलब वो कितने पावर के बाद रिपीट होता है दोस्तों, पहले उसको हम लोग समझ लेते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। बहुत ही इजी कॉन्सेप्ट है इसका। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं आपके सामने कुछ नंबर्स दिए हुए हैं। नंबर्स मैंने लिए हैं zero one two three four five six seven eight nine. उसके बाद देखो दोस्तों यहाँ पे जो सिंबल दिया है, यहाँ पे क्या दिया है, raise to the power one, यहाँ पे क्या दिया है, raise to the power two, यहाँ पे दिया है raise to the power three, यहाँ पे दिया है raise to the power four, और यहाँ पे लास्ट में मैंने लिखा है दोस्तों साइक्लिसिटी। दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने यहाँ पे raise to the power four ही लिया है, उसके आगे raise to the power five six नहीं लिया है, या उसके बाद के नंबर्स नहीं लिए हैं, तो उसके पीछे का रीजन है दोस्तों, उसके पीछे का रीजन है दोस्तों किसी भी नंबर की साइक्लिसिटी फोर ही होती है। मतलब कोई भी नंबर हो सकता है दोस्तों, zero to nine, zero to ten, hundred, कोई भी नंबर ले लो, वो raise to the power four के बाद रिपीट होने लगता है। तो चलिए दोस्तों हम लोग समझते हैं कि वो कैसे रिपीट होता है। तो दोस्तों अगर मैं जीरो जो मैंने यहाँ पे लिया है zero raise to the power one करूंगा तो जीरो ही मिलेगा, zero raise to the power two करूंगा तो क्या मिलेगा, जीरो ही मिलेगा दोस्तों। Zero raise to the power three करूंगा तो भी जीरो मिलेगा, zero raise to the power four करूंगा तो भी मुझे क्या मिलने वाला है दोस्तों, जीरो मिलने वाला है। मतलब ये जो दोस्तों यहाँ पे जो नंबर दिया है जीरो दिया है, इसकी साइक्लिसिटी क्या है, वन है। वन क्यों है दोस्तों, क्योंकि मुझे सेम नंबर मिल रहा है दोस्तों।
अगर डिफरेंट नंबर मिलता तो मैं यहाँ पे काउंटिंग करता और उसको काउंट करके यहाँ पे लिख देता। मतलब ज़ीरो की साइक्लिसिटी क्या है दोस्तों? वन है। तो इससे मुझे क्या समझ में आ रहा है दोस्तों? अगर कोई भी नंबर दिया है जिसका unit digit ज़ीरो है दोस्तों तो दोस्तों अगर वो नंबर का पावर कुछ भी दिया हो, कुछ भी मतलब कोई भी नंबर आप उसका पावर ले सकते हो, उसका unit digit क्या आएगा? ज़ीरो ही आएगा। कैसे दोस्तों? फॉर एग्ज़ाम्पल सपोज़ मैंने यहाँ पे एक नंबर ले लिया दोस्तों, यहाँ पे मैंने ले लिया 324 और लास्ट में मैंने ज़ीरो लिख दिया दोस्तों तो इसका unit digit क्या हो गया? ज़ीरो हो गया। अभी suppose raise to the power मैंने यहाँ पे 567 ले लिया सपोज़ 5607 इसका पावर ले लिया दोस्तों तो इसकी साइक्लिसिटी क्या है? वन है। साइक्लिसिटी वन होने का मतलब क्या है दोस्तों? अगर unit digit क्या है? ज़ीरो है तो उसका पावर कुछ भी रहे, उसका आंसर वाला unit digit क्या होगा? ज़ीरो ही होगा। मतलब दोस्तों, अगर ये नंबर का मैं raise to the power five six zero seven करूँगा तो उसका जो आंसर आएगा, उसका unit digit क्या होगा दोस्तों? ज़ीरो ही होगा। यही है दोस्तों ज़ीरो का कॉन्सेप्ट। अब दोस्तों हम लोग वन का समझते हैं। One raise to the one क्या होने वाला है दोस्तों? वन होने वाला है। टू करूँगा दोस्तों तो भी वन आएगा, थ्री करूँगा तो भी वन आएगा, फोर करूँगा तो भी वन आएगा दोस्तों, फाइव सिक्स सेवन एट करने वाला हूँ तो भी वन ही आने वाला है। मतलब वन की साइक्लिसिटी क्या है दोस्तों? वन होने वाली है दोस्तों। सेम एग्ज़ाम्पल इस पे भी अप्लाई होगा दोस्तों। अगर unit digit क्या है? वन है। अगर unit digit क्या है इसका? वन है। तो रेस टू द पावर अगर मैं कोई भी नंबर कर रहा हूँ दोस्तों तो जो आंसर आएगा उसका भी unit digit क्या हो जाएगा दोस्तों? वन हो जाएगा। सेम प्रॉपर्टी दोस्तों वन के लिए भी अप्लाई होगी। अब दोस्तों हम लोग टू के पावर्स को समझते हैं। Two raise to the power one two होने वाला है दोस्तों। Two raise to the power two क्या होता है दोस्तों? फोर होता है। Two raise to the power three क्या हो जाएगा दोस्तों? एट हो जाएगा। Two raise to the power four क्या होने वाला है दोस्तों? सिक्सटीन होता है। बट मैंने यहाँ पे हम लोग unit digit की चर्चा कर रहे हैं दोस्तों, इसलिए मैंने यहाँ पे सिर्फ़ सिक्सटीन का सिक्स लिखा है, क्योंकि सिक्स क्या है? unit digit है दोस्तों। मतलब दोस्तों अगर मैं two raise to the power one करने वाला हूँ तो टू होगा, टू करूँगा तो फोर हो जाएगा, थ्री करूँगा दोस्तों तो एट होगा, और फोर करूँगा तो क्या मिलेगा? सिक्स मिलेगा। अगेन दोस्तों अगर मैं two raise to the power five करूँगा दोस्तों तो मुझे क्या मिलने वाला है? Two raise to the power five क्या होता है? थर्टी टू होता है। मतलब unit digit क्या मिल रहा है दोस्तों? यहाँ पे टू मिल रहा है। अगेन देखो दोस्तों, यहाँ पे रिपीट होके अगेन मुझे टू मिल गया दोस्तों। Two raise to the power six करूँगा दोस्तों तो मुझे क्या मिलेगा? सिक्सटी फोर मिलेगा। Unit digit क्या मिल रहा है दोस्तों? फोर मिल रहा है। अगेन देखो दोस्तों रिपीट हो रहा है। मतलब क्या है दोस्तों? टू का जो साइक्लिसिटी है वो क्या है? फोर है। मतलब दोस्तों फोर के बाद अगेन सारे नंबर्स क्या होने वाले हैं? unit digit के रिपीट होने वाले हैं। Two four eight six again दोस्तों टू फोर एट सिक्स होने वाला है दोस्तों। मतलब टू की साइक्लिसिटी क्या है? फोर की है। सिमिलरली दोस्तों थ्री का भी है। Three raise to the power one क्या होने वाला है दोस्तों? थ्री होने वाला है। Three raise to the power two क्या होगा दोस्तों? नाइन हो जाएगा। Three raise to the power three क्या होता है दोस्तों? ट्वेंटी सेवन होता है। तो मैंने यहाँ पे ट्वेंटी सेवन का सेवन लिखा है, क्योंकि हम लोग unit digit find कर रहे हैं। Three raise to the power four क्या होता है दोस्तों? एटी वन होता है। एटी वन का मैंने यहाँ पे क्या लिखा है? वन लिखा है। अगेन दोस्तों इसकी भी साइक्लिसिटी क्या होगी? फोर होगी, क्योंकि फोर के बाद अगेन ये रिपीट होने वाले हैं दोस्तों। क्यों? क्योंकि three raise to the power five क्या होता है दोस्तों? टू फोर्टी थ्री होता है। unit digit क्या मिल गया दोस्तों? थ्री मिल गया। अगेन देखो दोस्तों यहाँ पे रिपीट होने लगा है।
ऐसे ही हमको फाइंड करनी है साइक्लिसिटी। अब दोस्तों हम लोग फोर की साइक्लिसिटी फाइंड करते हैं। Four raise to the power one क्या होता है दोस्तों? फोर होता है। Four raise to the power two sixteen होता है दोस्तों। मैंने यहाँ पे क्या लिखा है? सिक्स लिखा है। Four raise to the power three क्या होता है दोस्तों? सिक्सटी फोर होता है। अगेन दोस्तों मैंने यहाँ पे क्या लिख दिया? फोर लिख दिया। देखो दोस्तों रिपीट होने लगा है। Four raise to the power four क्या होता है दोस्तों? टू फिफ्टी सिक्स होता है दोस्तों। मैं यहाँ पे क्या लिखा है? सिक्स लिखा है मैंने यहाँ पे। मतलब दोस्तों मुझे यहाँ पे क्या मिल रहा है? फोर सिक्स फोर सिक्स मिल रहा है। आगे भी दोस्तों अगर हम लोग फाइंड करने जाएंगे तो वहां पे भी मुझे फोर सिक्स फोर सिक्स आगे मिलने वाला है unit digit में। तो इसका साइक्लिसिटी क्या मिलेगा दोस्तों? टू मिल रहा है, क्योंकि टू के बाद नंबर्स क्या हो रहे हैं? रिपीट हो रहे हैं दोस्तों। सिमिलरली अभी हम लोग फाइव एंड सिक्स का चेक करेंगे दोस्तों। फाइव एंड सिक्स के लिए ऑलवेज दोस्तों unit digit क्या होने वाला है? फाइव ही होने वाला है। अगर मैं five raise to the power one करता हूँ फाइव मिलेगा, टू करता हूँ दोस्तों ट्वेंटी फाइव मिलेगा, उसमें भी unit digit क्या है? फाइव है। थ्री करता हूँ दोस्तों वन ट्वेंटी फाइव मिलेगा, unit digit क्या है? फाइव है। फोर करता हूँ दोस्तों तो भी मुझे क्या मिलने वाला है? सिक्स ट्वेंटी फाइव मिलने वाला है। unit digit क्या है दोस्तों? फाइव है। मतलब इसकी साइक्लिसिटी क्या है? वन है दोस्तों। तो सेम प्रॉपर्टी जो हमने यहाँ पे अप्लाई की थी दोस्तों, ये जो प्रॉपर्टी हमने यहाँ पे अप्लाई की थी दोस्तों, अगर यहाँ पे फाइव रहता दोस्तों, रेस टू द पावर कुछ भी हो, unit digit क्या आता आंसर में? फाइव ही आता दोस्तों। मतलब जैसे जीरो एंड वन के लिए सेम unit digit मिलता है, वैसे फाइव एंड सिक्स के लिए भी unit digit मिलेगा। सिक्स के लिए क्यों मिलेगा दोस्तों? क्योंकि क्योंकि अगर मैं six raise to the power one करता हूँ दोस्तों तो क्या मिलता है? सिक्स मिलता है। टू करता हूँ दोस्तों तो थर्टी सिक्स मिलेगा, उसमें भी लास्ट में सिक्स आ जाएगा। थ्री करूंगा दोस्तों तो टू वन सिक्स मिलेगा, उसमें भी लास्ट में क्या आ रहा है दोस्तों? सिक्स आ रहा है। तो इसका साइक्लिसिटी क्या हो रहा है दोस्तों? इसका भी साइक्लिसिटी वन हो रहा है। जिसकी भी साइक्लिसिटी वन रहेगी दोस्तों का unit digit वाला नंबर ऑलवेज सेम रहेगा। तो दोस्तों अगर यहाँ पे वन के प्लेस में मैं सिक्स भी लिखता दोस्तों, रेस टू द पावर कुछ भी रहे, आंसर में unit digit में क्या आता दोस्तों? सिक्स ही आता। चलिए दोस्तों अब हम लोग सेवन की साइक्लिसिटी समझते हैं। Seven raise to the power one क्या होता है दोस्तों? सेवन होता है। Raise to the power two क्या होता है दोस्तों? फोर्टी नाइन होता है। मतलब यहाँ पे मैंने क्या लिखा है? नाइन लिखा है, फोर को हटा दिया है दोस्तों। Seven raise to the power three क्या होता है दोस्तों? थ्री फोर्टी थ्री होता है। तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों? थ्री आएगा। Seven raise to the power four क्या होता है दोस्तों? Two thousand four hundred and one होता है। मतलब वहां पे unit digit मुझे क्या मिल रहा है दोस्तों? वन मिल रहा है। तो दोस्तों अभी मुझे क्या करना है, देखो दोस्तों यहाँ पे सेवन का अगर मैं पावर्स फाइंड कर रहा हूँ तो लास्ट में unit digit क्या मिल रहा है दोस्तों? सेवन मिल रहा है, नाइन मिल रहा है, थ्री मिल रहा है एंड वन मिल रहा है दोस्तों। तो इसकी साइक्लिसिटी क्या हो जाएगी? फोर हो जाएगी, क्योंकि फोर के बाद अगेन नंबर्स रिपीट होने लगेंगे। अगेन लास्ट में मुझे seven nine three and one मिलने वाला है दोस्तों। सिमिलरली दोस्तों अभी हम लोग एट की साइक्लिसिटी चेक करेंगे। Eight raise to the power one क्या होता है दोस्तों? एट होता है। Eight raise to the power two क्या होता है दोस्तों? सिक्सटी फोर होता है। तो यहाँ पे मैंने फोर लिखा है दोस्तों। Eight raise to the power three क्या होता है दोस्तों? फाइव वन टू होता है। तो यहाँ पे मैंने टू लिख दिया है दोस्तों। Eight raise to the power four क्या होता है दोस्तों? फोर थाउजेंड नाइनटी सिक्स होता है दोस्तों। तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा? सिक्स लिख दूंगा। तो दोस्तों एट की भी साइक्लिसिटी मुझे यहाँ पे क्या मिल रही है? फोर मिल रही है। अगेन दोस्तों अगर हम लोग नाइन का चेक करेंगे तो nine raise to the power one क्या होगा दोस्तों? नाइन हो जाएगा। Nine raise to the power two क्या होता है दोस्तों? एटी वन होता है। तो एटी वन का यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों? वन आएगा। Nine raise to the power three क्या होता है दोस्तों? सेवन ट्वेंटी नाइन होता है। तो यहाँ पे मैंने क्या लिख दिया दोस्तों? नाइन लिख दिया। तो यहाँ पे देखो दोस्तों नंबर रिपीट होने लगे हैं, नाइन वन नाइन वन आने लगे हैं दोस्तों। तो इसकी साइक्लिसिटी क्या हो जाएगी दोस्तों? टू की हो जाएगी साइक्लिसिटी इसकी।
मतलब दोस्तों अभी हमने यहाँ पे क्या सीखा है, यहाँ पे हमने सीखा दोस्तों जीरो की साइक्लिसिटी वन, वन की साइक्लिसिटी भी वन होगी दोस्तों, टू की साइक्लिसिटी फोर, थ्री की साइक्लिसिटी फोर, फोर की साइक्लिसिटी दोस्तों टू है, फाइव की साइक्लिसिटी वन, सिक्स की cyclicity one, seven and eight की अगेन फोर है दोस्तों, नाइन की साइक्लिसिटी क्या है दोस्तों टू है। तो दोस्तों हमको कैसे लर्न करना है, zero one five and six, इसमें unit digit कभी चेंज नहीं होने वाला है। बाकी जो दोस्तों यहाँ पे नंबर है टू थ्री सेवन एंड एट, इसकी साइक्लिसिटी क्या है दोस्तों फोर है। ऐसा करके पेयर्स बना के आपको क्या करना है दोस्तों, याद करना है। एंड जो फोर एंड नाइन है दोस्तों इसकी साइक्लिसिटी क्या होगी, इसकी साइक्लिसिटी टू रहेगी। तो क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है दोस्तों वो मैं जब ये एग्जांपल कराऊंगा तो आपको डिटेल में समझाऊंगा कि कैसे क्वेश्चंस को साइक्लिसिटी अगर डिफरेंट रहे तो कैसे सॉल्व करना है दोस्तों। वन की साइक्लिसिटी आपको पता चल गई है दोस्तों, सेम नंबर का सेम आंसर आ जाएगा। बट अगर साइक्लिसिटी टू रहेगी या फोर रहेगी तो उसको कैसे सॉल्व करना है जब मैं क्वेश्चन कराऊंगा तो और भी अच्छे से समझाऊंगा दोस्तों। तो चलिए अभी हम लोग फॉर्मूले को डिस्कस करते हैं, फॉर्मूले से हम लोग कैसे unit digit को फाइंड करेंगे। फॉर्मूला क्या बनता है दोस्तों, फॉर्मूला बनता है unit digit is equal to L raise to the power R. L raise to the power R का मतलब क्या है दोस्तों, यहाँ पे मैंने मेंशन किया है where L is equal to lastdigit, मतलब lastdigit मतलब क्या होता है दोस्तों, unit digit होता है। जिस नंबर का हम लोग unit digit find कर रहे हैं दोस्तों उस नंबर का lastdigit मतलब जो उस नंबर का unit digit रहेगा वो यहाँ पे आएगा दोस्तों। एंड आर क्या है दोस्तों, आर रिमाइंडर है। और रिमाइंडर को कैसे फाइंड करना है दोस्तों, remainder is equal to index upon cyclicity. मतलब दोस्तों इसको एग्जांपल के साथ मैं आपको डिटेल में समझाता हूं कैसे करना है। फॉर एग्जांपल दोस्तों यहाँ पे मैं एक नंबर ले लेता हूँ one four three raise to the power seventy one. यहाँ पे मैंने एक नंबर लिया है दोस्तों। अब इसको कैसे सॉल्व करना है दोस्तों, unit digit क्या होता है, फॉर्मूला क्या है, L raise to the power R. L क्या है दोस्तों, इसका lastdigit कौन सा दोस्तों, यहाँ पे थ्री दिख रहा है, मतलब एल मुझे यहाँ पे क्या मिला, एल मुझे मिल गया थ्री। क्लियर दोस्तों, एल थ्री मिल गया, अभी आर नहीं मिला है। तो आर को फाइंड करने के लिए मुझे क्या करना है, रिमाइंडर इज इक्वल टू क्या है दोस्तों, इंडेक्स अपॉन साइक्लिसिटी। इंडेक्स इसका क्या है दोस्तों, सेवेंटी वन है। इंडेक्स क्या है, सेवेंटी वन है। इंडेक्स मतलब पावर होता है दोस्तों, मतलब इसका जो पावर रहेगा वही इंडेक्स हो जाएगा। तो अगर मैं रिमाइंडर फाइंड करता हूं दोस्तों तो आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, इंडेक्स इसका क्या है दोस्तों सेवेंटी वन है, तो मैं यहाँ पे सेवेंटी वन लिखूंगा दोस्तों अपॉन साइक्लिसिटी। अभी हमने दोस्तों साइक्लिसिटी सीखा है, साइक्लिसिटी को कैसे फाइंड करना है, किसी भी नंबर की साइक्लिसिटी क्या, कैसे फाइंड करते हैं। अभी मैंने आपको बताया थ्री की साइक्लिसिटी क्या होती है दोस्तों, फोर होती है। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा दोस्तों, फोर लिख दूंगा। फोर लिखने के बाद दोस्तों अभी क्या करना है, इसको डिवाइड करना है। तो अगर दोस्तों मैं इसको डिवाइड करता हूँ, फोर वन जा क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, मतलब थ्री यहाँ पे मुझे कैरी मिल रहा है, ये क्या हो जा रहा है दोस्तों, थर्टी वन हो जाएगा। फोर सेवन जा क्या होता है दोस्तों, ट्वेंटी एट होता है, मतलब मुझे यहाँ पे थ्री क्या मिल रहा है दोस्तों, रिमाइंडर मिल रहा है, क्योंकि thirty one minus twenty eight क्या आता है दोस्तों, थ्री आता है, मतलब मुझे आर यहाँ पे क्या मिल रहा है, थ्री मिल रहा है दोस्तों। आर कितना मिला मुझे, थ्री मिला। तो unit digit कैसे फाइंड करना है दोस्तों, unit digit is equal to L raise to the power R. L क्या है दोस्तों, थ्री है, तो three raise to the power R कितना मिला दोस्तों, यहाँ पे थ्री मिला, तो मैं यहाँ पे रेज टू द पावर थ्री करूंगा।
और अगर दोस्तों मैं इसको सॉल्व करूँगा तो मुझे पता है three raise to the power three क्या होता है दोस्तों, ट्वेंटी सेवन होता है। तो मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, ट्वेंटी सेवन लिख दिया। और मुझे क्या फाइंड करना है, मुझे फाइंड करना है unit digit. इसमें unit digit क्या है दोस्तों, सेवन है। तो ये जो सेवन है दोस्तों यही मेरा आंसर है। ऐसे ही फाइंड करना दोस्तों बहुत ही इजी कॉन्सेप्ट है और मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन करने के लिए यहाँ पे फॉर्मूला भी बना के आपको दे रहा हूँ दोस्तों, जिससे आपको अंडरस्टैंडिंग में कोई प्रॉब्लम ना हो। चलिए दोस्तों unit digit के कुछ और कॉन्सेप्ट को हम लोग क्लियर करते हैं। दोस्तों अभी मैंने unit digit का आपको फॉर्मूला बताया क्या होता है, L raise to the power R होता है। मतलब दोस्तों ये वाला जो फॉर्मूला है, ये वाला फॉर्मूला कभी वैलिड होगा जब भी R not equal to zero रहेगा। क्या बोल रहा हूं मैं दोस्तों, मैं ये बोल रहा हूं कि अगर रिमाइंडर जो है नॉट इक्वल टू जीरो है तो ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करना है। तो अगर दोस्तों आर इक्वल टू जीरो रहेगा, मतलब अगर किसी भी नंबर का मैं रिमाइंडर फाइंड कर रहा हूं, तो अगर रिमाइंडर मुझे जीरो मिल रहा है तो क्या करना है दोस्तों, अगर दोस्तों रिमाइंडर इक्वल टू जीरो दिया है देन मुझे देखना है कि उसका lastdigit क्या है। lastdigit मैंने आपको बताया दोस्तों किसी भी नंबर का unit place वाला डिजिट, मतलब सपोज अगर यहाँ पे नंबर दिया है दोस्तों टू फोर फाइव, तो इसका जो lastdigit रहेगा दोस्तों ये क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। देखना है मुझे जो उसका lastdigit है वो क्या है दोस्तों, अगर टू फोर सिक्स एट रहेगा तो उसका unit digit ऑलवेज क्या हो जाएगा दोस्तों, सिक्स हो जाएगा। ये भी कॉन्सेप्ट है दोस्तों, आपको समझ के रखना है। अगर रिमाइंडर क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है, तो मुझे देखना है उसका lastdigit क्या है। अगर lastdigit दोस्तों टू फोर सिक्स एट है तो क्या करना है, आंख बंद करके सिक्स वाले नंबर पे टिक कर देना है दोस्तों, क्योंकि उसका unit digit ऑलवेज क्या हो जाएगा दोस्तों, सिक्स हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगर lastdigit दोस्तों यहाँ पे वन मैंने मेंशन नहीं किया बट यहाँ पे वन भी आ जाएगा दोस्तों। अगर lastdigit one three seven nine रहेगा, क्या रहेगा दोस्तों, अगर lastdigit one three seven nine रहेगा देन उसका unit digit ऑलवेज जीरो नहीं होता है दोस्तों, वन होता है। क्या होता है दोस्तों, वन होता है। और याद रखना दोस्तों ये दोनों कॉन्सेप्ट कभी अप्लाई होंगे जब भी रिमाइंडर क्या रहेगा, जीरो रहेगा। और अगर रिमाइंडर जीरो नहीं आ रहा है दोस्तों तो जो मैंने अभी फॉर्मूला बताया था L raise to the power R वाला, ये वाला आपको क्या करना है, अप्लाई करना है दोस्तों। दोस्तों ये वाले वीडियो में हमने पूरा कॉन्सेप्ट समझ लिया है कि unit digit क्या होता है, उसको कैसे फाइंड करना है, उसके लिए कंडीशंस क्या होती है, उसको कैसे अप्लाई करना है। अगले पार्ट में दोस्तों हम लोग उससे रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे कि unit digit को कैसे फाइंड करना है। और याद रखना दोस्तों जो भी क्वेश्चन मैं आपके लिए सेकंड पार्ट में लेकर आने वाला हूँ वो सारे क्वेश्चंस किसी ना किसी गवर्नमेंट एग्जाम में पूछे ही गए हैं। तो दोस्तों वो वाली वीडियो भी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो वाली वीडियो भी आपको पूरी देखनी है दोस्तों। उससे आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि हम लोग अगर unit digit वाला कोई भी सम आता है तो हम लोग आसानी से उसको क्या कर लेंगे, फाइंड कर लेंगे दोस्तों। आशा करता हूँ दोस्तों आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो मोटिवेट करने के लिए एक लाइक जरूर करें और अपने फ्रेंड जिनको इस वीडियो से हेल्प हो सकती है उनको शेयर करें। साथ ही दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स ट्रिक्स के ऊपर ऐसे मैंने बहुत सारी वीडियो बना रखी है, वो सारी वीडियो आपको प्लेलिस्ट सेक्शन में या उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और मैथ्स प्रैक्टिस करते रहिए। जय हिंद।